किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? A Suryakumar Yadav, B Shubman Gill, C Rohit Sharma, D Mohammed Shami. Answer Mohammed Shami. Explanation: One day विश्व कप 2023 में शानदार प्रदर्शन करने के लिए मोहम्मद शमी को देश के प्रतिष्ठित खेल पुरस्कार अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। शमी सहित 26 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। यह अवार्ड अगले वर्ष 9 जनवरी को राष्ट्रपति भवन में एक विशेष रूप से आयोजित समारोह में राष्ट्रपति के हाथों प्रदान किए जाएंगे। पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपये आवंटित किए गए हैं? ए तेरह हजार करोड़, बी बारह हजार करोड़, सी दस हजार करोड़, डी नौ हजार करोड़। आंसर तेरह हजार करोड़। एक्सप्लेनेशन: वित्त वर्ष 2023-2024 से 2027 से 28 तक के लिए सरकार ने पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए तेरह हजार करोड़ रुपये आवंटित किए हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जो कि 17 सितंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तिहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पर शुरू की गई थी। किसे हाल ही में भारतीय कुश्ती महासंघ का अध्यक्ष चुना गया? A Brijbhushan Sharan Singh, B Bajrang Punia, C Anita Sheoran, D Sanjay Singh. Answer Sanjay Singh. Explanation: Sanjay Singh को भारतीय कुश्ती महासंघ का अगला अध्यक्ष चुना गया। सिंह को डब्ल्यूएफआई चुनावों में 40 वोट मिले जबकि उनकी प्रतिद्वंद्वी अनीता श्योराण को केवल 7 वोट मिले। यूपी कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष संजय सिंह का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस से गहरा नाता है और वह वाराणसी के रहने वाले हैं। भारतीय कुश्ती महासंघ भारत में कुश्ती का शासी निकाय है। एक वर्ष में 100 मिलियन यात्रियों को यात्रा कराने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? A Vistara, B Air India, C IndiGo, D SpiceJet. Answer IndiGo. Explanation: भारतीय एयरलाइन इंडिगो एक वर्ष में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बन गई है। इंडिगो साल 2023 में 100 मिलियन यात्रियों को लाने ले जाने के बाद भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन बन गई है। इंडिगो ने पिछले छह महीने में 20 नए इंटरनेशनल रूट पर अपनी उड़ान शुरू की है। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए 18 दिसंबर, बी 19 दिसंबर, सी 20 दिसंबर, डी 21 दिसंबर। आंसर 20 दिसंबर। एक्सप्लेनेशन: अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे प्रतिवर्ष 20 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिवस पर लोग गरीबी, भूखमरी और बीमारियों को खत्म करने के तरीकों को अपनाने का संकल्प लेते हैं। 20 दिसंबर 2002 को यूएन ने विश्व एकजुटता कोष की स्थापना की थी।